नमस्कार। pakistan और चाइना ने जो बंकर बना रखे हैं आपने, वो हाई ऑल्टीट्यूड हिमालयाज में या तिब्बत में, उनसे निपटने के लिए इंडिया ने हैमर मिसाइल ऑर्डर की है। हैमर मिसाइल Tejas फाइटर के लिए, Tejas फाइटर प्लेन के लिए। इनफैक्ट ये हैमर मिसाइल पहले भी आ रही थी राफेल के साथ, लेकिन अब Tejas के लिए ऑर्डर की है हमारी गवर्नमेंट ने। और ये जो हैमर मिसाइल है ये बड़ी काबिल मिसाइल है, ये किसी भी बंकर को तोड़ने में सक्षम है। सत्तर किलोमीटर दूर तक मारती है और किसी भी बंकर को या हार्डन्ड कोई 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 कंक्रीट का बना स्ट्रक्चर है जिसमें कोई दुश्मन के सैनिक रह रहे हैं, दुश्मन के सैनिक वहाँ पे एम्यूनिशन रखे हुए हैं, वो उसे ख़त्म करने के लिए बिल्कुल सक्षम है, काबिल है और वो नेस्तो नाबूद कर सकती है। इनफैक्ट ये हैमर मिसाइल का जो नाम है वो है highly agile modular munition extended range. ये बनाई गई थी मिसाइल जो वो फ्रांस की एयरफोर्स के लिए और फ्रांस की नेवी के लिए, लेकिन अब एक्सपोर्ट भी हो रही है। और ये जो मिसाइल है, इस मिसाइल को इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट के तहत लिया गया है। प्राइम मिनिस्टर मोदी की ये पॉलिसी अभी हाल में आई थी कि कोई भी हमें इमरजेंसी में किसी वेपन की ज़रूरत है तो हम उस वेपन को इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट के तहत ले सकते हैं। तो उसी के तहत हम लोगों ने हैमर मिसाइल ली है। हैमर मिसाइल इसलिए ली गई क्योंकि इंडिया चाइना बॉर्डर पे बहुत गड़बड़ चल रही है। pakistan तो बच्चा है, उसको तो हम कभी भी देख सकते हैं, लेकिन इंडिया चाइना बॉर्डर पे बहुत गड़बड़ चल रही है और वहाँ सैनिकों का जमावड़ा बढ़ता जा रहा है, चाइना अपनी इन्फोर्समेंट्स ला रहा है और इसी से निपटने के लिए ये हैमर मिसाइल ऑर्डर की गई है। इनफैक्ट ये जल्दी आ जाएगी और लग जाएगी और ये हमारी ग्राउंड स्ट्रेंथ को बहुत सपोर्ट करेगी। किसी भी तरीके के बंकर को ये उड़ा सकती है। मतलब माउंटेनस टेरेन हो, माउंटेनस मीन्स पहाड़ के उस साइड भी अगर कोई बंकर है जो कि हमारे हमारे रेंज में आ रहा है लेकिन उसको टारगेट करना मुश्किल है, तो ये मिसाइल है अपना घूमता घामता वहाँ पहुँच जाएगी। इसका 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 जो सेंसर्स हैं वो उसको लोकेशन पे जाके उड़ा देते हैं। और ये भी है कि आपकी रेंज में, आपकी आपकी साइट में नहीं है, वो आपको दिख नहीं रही है, लेकिन आप उसको ग्लोबल कोऑर्डिनेट्स दे दीजिए तो वो चली जाएगी और जाकर के बंकर उड़ा देगी या बिल्डिंग उड़ा देगी। खैर, इस इस मिसाइल के बहुत सारे फ़ायदे भी हैं और इस मिसाइल का ये भी है कि चाइना तो ज़रूर इससे थोड़ा संभलेगा, क्योंकि चाइना ने अपने तिब्बत एरिया में हमारे बॉर्डर पे वहाँ पर वो हाई स्पीड इंटरनेट केबल्स ले गया है, वहाँ पर उसने bunkers बनाए हैं, बिल्डिंग्स बनाई हैं, ताकि उसके जो सैनिक हैं वो अंदर रह पाएँ। टेंट टेंट वगैरह में वो नहीं रह रहे हैं, वो उन्होंने bunkers वगैरह बना लिए हैं। तो उन bunkers को डिस्ट्रॉय करने के लिए ये मिसाइल लाई गई है। इस मिसाइल से चाइना को ये तो समझ में आएगा कि अब लड़ना बहुत आसान नहीं रह गया इंडिया से, अब अब बहुत आसान नहीं है। और कुछ bunkers, कुछ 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 उसने परमानेंट स्ट्रक्चर्स और बनाए हैं, जिन परमानेंट स्ट्रक्चर्स को नेस्तो नाबूद करने के लिए ये मिसाइल हम लोगों ने ऑर्डर की है। बहुत ही कारगर मिसाइल और बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारे लिए ज़रूरी थी। अगर बालाकोट टाइप, ये बालाकोट टाइप स्ट्राइक भी कर सकती है, अगर बालाकोट के टाइम पे ये होती तो हम लोगों को बालाकोट के ऊपर जाने की ज़रूरत नहीं थी, हम सत्तर किलोमीटर दूर से मार सकते थे। लेज़र गाइडेड मिसाइल है, बहुत काम की चीज़ है। आ, सिर्फ प्लेन जो होता है, जैसे हमारा Tejas है, सिर्फ प्लेन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे कि आप समझिए कि एक कार है, वो कार जो है वो एक एक मारुति है, मारुति की आप लीजिए ऑल्टो मॉडल, वो एकदम मॉडल है, वो कार है, वो उसके टायर चलते हैं, उसकी उसकी हेडलाइट जलती है और उसको उसमें और कुछ नहीं है। ये यही एक प्लेन वाली हालत होती है। लेकिन अगर आप उसमें स्टीरियो लगवाते हैं, उसमें एंटी थेफ्ट सिस्टम लगाते हैं, गियर लॉक लगाते हैं, उसमें आप दूसरे इक्विपमेंट्स लगवाते हैं, तो वो कार की वैल्यू बढ़ती जाती है। वही सिचुएशन प्लेन के साथ होती है, एक एक फाइटर जेट के साथ होती है। फाइटर जेट तो अपने आप में उड़ने वाला एक जेट है, लेकिन उसमें जो वेपन्स आप लगाते हैं, जो उसमें रडार्स लगाते हैं या जो उसमें एक्स्ट्रा इक्विपमेंट लगाते हैं, उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है, उसकी उस उससे उसकी वैल्यू बढ़ती है। अगर आपने अपनी कार में लेटेस्ट तरीके की और बेस्ट आपने वो लगा रखी हैं, गद्दियाँ लगा रखी हैं, या एंट्री ब्रेक सिस्टम लगवाया खुद, या आपने सीएनजी लगवा रखी है, तो उसकी वैल्यू बढ़ती है। ऐसे ही एक प्लेन की भी वैल्यू बढ़ती है। तो एक प्लेन जो है, एक फाइटर जेट है, Tejas नॉर्मल फाइटर जेट, वो वो उड़ता है और वापस आ जाता है, लेकिन अटैक कैपेबिलिटी इन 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 चीज़ों में होती है। इनमें ये जो मिसाइल्स हैं, रडार हैं, तो ये हम जितना अपग्रेड करते जाएंगे उसको, उतना वो इम्पोर्टेंट होता जाएगा, उतना वो बढ़िया होता जाएगा। ज़्यादा ज़रूरी ये, ये जो मिसाइल है ये pakistan और दोनों, pakistan और चाइना दोनों के लिए एक ट्रबल बन के आएगी। तिब्बत जैसे ठंडे इलाके में अगर उसके bunkers तोड़ दिए गए चाइना के, और उसकी जो बिल्डिंग्स हैं वो नेस्तो नाबूद कर दी गई, हार्ड शेल्टर्स उसके नेस्तो नाबूद कर दिए गए, तो उसकी आर्मी को वहाँ ठंड में माइनस से बहुत नीचे टेम्परेचर, उसमें उसको तंबुओं में या खुले में सोना पड़ेगा अगर ये उड़ा दिए गए तो। तो ये एक प्रॉब्लम ज़रूर आएगी और और वो लड़ने के काबिल नहीं रह जाएगी। याद है आपको हिटलर का ऑपरेशन बारबारोसा, जो कि रशिया की सर्दी नहीं झेल पाया था, कुछ उसी तरीके की हालत हो जाएगी और रशिया और चाइना हारने के कगार पे पहुंच जाएगा। इनफैक्ट ये मिसाइल हमारे पास राफेल के साथ तो आई रही है और हमारे पास Tejas के दो ऑपरेशनल स्क्वाड्रन्स हैं, उन दोनों को हम उन दोनों पे ये लगा देंगे तो बहुत ही बेटर डिफेंस हो जाएगी। Tejas तो अभी कुछ ही है ना, लेकिन ये तो हमारे पास ज़्यादा है। और अभी हमने तिरासी Tejas मार्क वन ए और मंगवाए हैं, तिरासी और आ जाएंगे। हम लोग का इंटरेस्ट मार्क टू में भी है, हम मार्क टू भी जल्दी लेंगे। मार्क टू बहुत बेटर प्लेन है। मार्क टू जो है वो वर्ल्ड के बेस्ट प्लेन्स में से आता है। पा, pakistan जो बोले बोले, लेकिन मार्क टू वर्ल्ड के बेस्ट प्लेन्स में से आता है और जल्दी ही वो आ जाएगा, जल्दी ही वो अपने उसमें अपनी पूरी कैपेसिटी पे आएगा और हमारे हम करना शुरू कर देंगे। लेकिन अभी तक वो किसी के लिए, हमारे लिए भी अवेलेबल नहीं है, किसी के लिए भी अवेलेबल नहीं है। और जहाँ तक बात है कि Tejas कैसा प्लेन है, तो इसकी कैपेसिटी और इसकी कैपेबिलिटी पूरी दुनिया जानती है। pakistan जो बोले या दुनिया जो बोले, पूरी दुनिया जानती है इसको। वर्ल्ड के अभी कुछ दिन पहले ही इसको वर्ल्ड के बेस्ट एयरक्राफ्ट में से गिना गया था, फाइटर जेट्स में से गिना गया था। तो Tejas और ऊपर से हैमर, इतना डेडली कॉम्बिनेशन आएगा कि चाइना के चाइना के प्लेन तो अब क्या बताऊं, चाइना की तो हालत ये है कि आ, सामान चला तो चला, नहीं चला तो नहीं चला, चला तो चांद तक, नहीं तो शाम तक। तो उसके जो प्लेन हैं, इनफैक्ट अभी उसने जो जिनको स्टेल्थ फाइटर बताया था, वो जब तिब्बत के ऊपर थे तो वो तो स्टेल्थ दिखे नहीं, वो तो हमारे रडार्स ने कैच कर लिए। तो चाइना के प्लेन जो हैं, चाइना के जो इक्विपमेंट है वो बहुत क्लियर नहीं है, वो क्योंकि वहाँ पे प्रेस फ्रीडम नहीं है, इसलिए जो गवर्नमेंट बोलती है कि स्टेल्थ है, सब मान लो, सब छाप देते हैं, है ना। लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है। इंडिया में फ्री प्रेस है और बहुत क्लियर वर्ड्स में अगर वो स्टेल्थ नहीं है तो खबर कहीं ना कहीं से लीक हो जाएगी, भले ही एयरफोर्स ना बताए या एच ना बताए, खबर लीक हो जाएगी। और खबर लीक हो जाएगी तो छपेगा भी। और इंडिया में बहुत बार हमारे ही इक्विपमेंट की बुराई छपी है। आप गूगल पर सर्च मार के देखिए, हमारे और दूसरे दूसरे कंट्रीज़ भी उसको जो लोग टेस्ट कर रहे हैं। अभी अभी तो इतनी इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस दिखाई है इसने एयर शो में, वो गल्फ़ में, I think Dubai air show, वहाँ पे उसने इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस दिखाई है Tejas ने कि पाकिस्तानी देखते रह गए कि क्या परफॉर्मेंस है यार, ऐसी परफॉर्मेंस हमारा वो जे एफ सेवनटीन क्यों नहीं दे पाता। बेचारे समोसे और चटनी, यही यही बताया जा रहा है कि वहाँ समोसे और चटनी खाते रह गए और देखते रह गए, ऊपर आसमान में उनकी निगाहें थी क्या इतना बढ़िया परफॉर्मेंस देने वाला प्लेन इंडिया ने बना लिया, pakistan कब बनाएगा। खैर एनीवेज, ये सारी कहानियाँ तो एक तरफ, ये हैमर मिसाइल जो है अगर ये लग जाती है उसके बाद Tejas वर्ल्ड के सबसे डेडली एयरक्राफ्ट में से काउंट होगा। इसी के साथ एक और खबर के साथ फिर हाजिर होंगे। नमस्कार, जय हिंद।